हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कॉम्पिटिटिव इंग्लिश और रिलेटेड टू एरर्स, मतलब एरर जो कि कॉम्पिटिटिव इंग्लिश से रिलेटेड है वो वाला टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग एक हम एक वीडियो अपलोड कर दिए हैं जिसमें हम लोग क्या टॉपिक सीखे थे कि यूजेज ऑफ ए और एन, और नंबर टू में सीखे थे some idiomatic uses of a और एन, यानी कि इडियम में कैसे करके यूज़ करते हैं। तो इसमें तो पहला हम बता दिए ये वाला पिछले दिन, some idiomatic uses of a और एन, ये हम लोग पहले दिन पढ़े थे। तो आज जो है बी वाला पॉइंट, ये वाला कुछ, ये वाला सी आज हम लोग सीखेंगे। इसके अंदर में सम इडियोमेटिक यूजेस के अंदर में हम लोग क्या सीखे थे, वो कौन सा टॉपिक था अंदर में, ये वाला कि नंबर एंड मात्रा यानी कि क्वांटिटी जो है वो बताने वाला कुछ खास एक्सप्रेशंस को हम लोग सीखे थे कल, क्या क्या होता है। और आज क्या हम लोग जानेंगे नंबर बी में, आज हम लोग देखेंगे अन्य मतलब कोई अदर्स एक्सप्रेशंस, कुछ कुछ अदर एक्सप्रेशन में जैसे कि हमेशा नॉर्मली कन्वर्सेशन हम लोग जो यूज़ करते हैं वो सभी एक्सप्रेशन का जो है हम लोग यूज़ देखेंगे, उसमें आर्टिकल ए और एन कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है। तो पहला है ईट अ हम्बल पाई, ये हम लोग का पहला एक्सप्रेशन हुआ, यहाँ पे ए का यूज़ हुआ। ओके, आगे बढ़ जाते हैं नंबर टू में इन अ हरी, बहुत जल्दी में, इन हरी नहीं होगा बल्कि इन अ हरी होगा। आगे बढ़ जाते हैं हम लोग नंबर थ्री में आ जाएगा in a dilemma. Dilemma means दोस्तों होता है आ, कि दुविधा में रहना, दो तरह का सिचुएशन आता है और उसके बीच में हम लोग फंसे रह जाते हैं, वो होता है डायलेमा। इन अ रेज, ये हो गया। फाइव नंबर में इन अ मूड, सब में हम लोग का क्या लग गया है, ए का यूज़ हुआ है सभी में, और ये सभी जो है सिंगुलर Countable Noun है, इसीलिए। आगे बढ़ जाते हैं। सिंगुलर Countable Noun क्या होता है ये हम पिछले वाले वीडियो में बता दिए हैं, अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ पे आप लोग जाके देख लीजिएगा। इन अ टेम्पर, ये भी हो गया। अब है सेवन नंबर में at a walk, sorry at a loss यहाँ पे होगा। अब नेक्स्ट में आता है हैव अ ड्रिंक, ये हो गया। नाइन नंबर में क्या आ जाता है, हैव अ ड्रिंक। ये कुछ फ्रेजेस है जो हमेशा हम लोग को माइंड में सेट रहना चाहिए या याद रहना चाहिए, जिससे कि चीज़ें जो है आसान हो जाती है। जब भी हम लोग एग्जाम हॉल में बैठते हैं उस समय तो ये नहीं रहता ना कि ट्रिक लगाओ या फॉर्मूला लगाओ, उस समय बस कुछ कुछ चीज़ जो है प्रैक्टिस में रहनी चाहिए, तो उस समय से ये है। Eleven number go for a walk, go for walk नहीं बल्कि go for a walk. Twelve में हो गया हैव अ हेडेक, ये हो गया हम लोग का। थर्टीन में क्या आ जाता है, हैव अ स्लीप। नेक्स्ट है फोर्टीन में हैव अ ड्रीम।
ये कुछ फ्रेजेस है जो डेली कन्वर्सेशन में यूज़ होता है। तो यहाँ पे हम लोग जो है काफ़ी हद तक या फिर एग्जाम में इसमें ए हटाकर प्रॉब्लम दिया जाता है, तो उस समय हम लोग को समझ जाना चाहिए कि हाँ यहाँ पे एक ए का ज़रूरत है। हैव ए क्वारल, ये हो गया। सेवनटीन नंबर में हैव ए फाइट। एट्टीन नंबर में क्या हो जाता है, मेक ए नॉइज। नाइनटीन में टेक अ रिस्क। जब हम, जब भी हम लोग कोई डील करने जाते हैं या बिजनेस टाइप का कुछ करने जाते हैं तो उसमें हम लोग को हमेशा रिस्क लेना पड़ता है, तभी सफलता जो है आगे मिलती है। टेक ए हिंट, ये हो गया। ट्वेंटी वन में हो गया टेक अ रेस्ट, हो गया। Twenty two take a meal. Twenty three में क्या हो जाएगा, हैव अ गुड और बैड एडुकेशन, ये हो गया। ट्वेंटी फोर में हो गया गेट और गिव, पाओ या फिर दे दो। क्या चीज़ देना है, अवार्ड, अ स्कॉलरशिप, अवार्ड या फिर स्कॉलरशिप हो सकता है, ठीक है। तो ये कुछ स्पेसिफिक, अ, एक्सप्रेशंस हैं जिसमें जो हम लोग ए का या एन का यूज़ करते हैं, कब कब यूज़ करते हैं बता दिया, ये सब कुछ माइंड में रहना चाहिए, ठीक है। तो अब हम लोग इससे रिलेटेड एग्जाम्पल्स को देखते हैं जिसमें ए को हटाकर प्रॉब्लम दिया जाता है। Natan's habit of delaying his work put his colleagues to lot of problem, no error. Meaning क्या हो रहा है, नतन का जो आदत है हर रोज कोई भी काम को डिले करना, ठीक है, मतलब देर करना, थोड़ा सा और डिले करते है, उसके कलीग यानी कि जो ऑफिस के साथी हैं उन सबको ट्रबल में डाल दिया। तो इन सब में से कौन सा पार्ट है जो गलत है, इसमें जो है हम लोग का पार्ट डी वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ पे लॉट जो है उसके पहले एक ठो ए लगना चाहिए। Lot, a lot of trouble, a lot of trouble, ये जो है सही प्रयोग है यहाँ पर। तो यहाँ पे एक तो मिसिंग था, एक को मिस करके प्रॉब्लम दे दिया और बोल रहा है कि सॉल्व करने के लिए। अब हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट नोट की तरफ चलते हैं। इंपॉर्टेंट नोट, यहाँ पर जो ए लॉट ऑफ ट्रबल है, यहाँ पर अगर मान लीजिए पार्ट डी गलत है तो यहाँ पे हम लोग लॉट्स को प्लूरल बना देते, लॉट्स कर देते, ठीक है। ये प्लूरल फॉर्म है किसका, लॉट का, तो ये भी आंसर जो है करेक्ट ही हो जाता। और अगर हम लोग ए लॉट ऑफ लगा दिए तभी भी करेक्ट है, इसको प्लूरल में भी चेंज कर सकते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं एग्जाम्पल नंबर टू की ओर। Even though our team took the field with a great confidence, the opposition made them eat the humble pie. यहाँ पे जो अंडरलाइन वर्ड है द हम्बल पाई, जो रेड कलर से लिखे हैं, उसको को क्या करना है, चेंज करना है। तो इन सब में से कौन सा है जो करेक्ट होगा, तो यहाँ पर ईट ए हम्बल पाई, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हम लोग का बिल्कुल करेक्ट है। कैसे? यहाँ पर ए हम्बल पाई होगा, क्योंकि जो हम्बल पाई है ये पाई जो है वो सिंगुलर Countable Noun है, इसलिए इसके आगे जो हम लोग ए का यूज़ करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे ऑप्शन में ऐसे ही कौन से एग्जाम में आया था? सीडीएस एग्जाम 1999 में आ गया है। अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है जो कि टॉपिक नंबर थ्री होगा, जो कि हम लोग आर्टिकल के अंदर सीखेंगे, वह है difference between a and an. Difference between a and an, ये हम लोग सीखेंगे। मतलब कि ए का यूज़ कब करेंगे और एन का यूज़ करेंगे कब करेंगे। तो ए का यूज़ तो इससे पहले भी हम बता दिए हैं, ए का यूज़ जब भी कॉन्सोनेंट रहेगा उस समय करेंगे और एन का यूज़ जब भी वोवेल रहेगा उस समय करेंगे, ठीक है। ज़्यादातर जब भी इंग्लिश वर्ड रहता है तो उस समय हम लोग का कन्फ्यूज़न हो जाता है वोवेल में मोस्टली। तो आज हम बता दे रहे हैं कैसे उसको शॉर्ट आउट करना है, ओके। तो जैसे कि टेबल हुआ, टेबल कॉन्सोनेंट तो उसका प्रॉब्लम नहीं होता, बट वोवेल में प्रॉब्लम होता है। टेबल हुआ उसके आगे क्या लग जाएगा हम लोग का, ए लग जाएगा, ओके। फिर ऐसे एक हो गया बॉक्स, इसके आगे भी हम लोग का ए लग जाएगा। नेक्स्ट है पेन, इसके आगे भी ए लग जाएगा, ठीक है। और वोवेल में तो एन लगेगा, जैसे कि ऑरेंज ये रहा, तो इसके पहले एन लगेगा। एलिफेंट, इसके पहले भी एन लगेगा। इससे पहले हम वोवेल के बारे में डिस्कस कर दिए इससे पहले वाले वीडियो में, अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो जाके देख सकते हैं। वैसे मैं अभी शॉर्ट में बता दूं, वोवेल जो है वो ए ई आई ओ यू, किसी भी वर्ड के जो पहला लेटर रहता है उसमें अगर ये पांचों में से कोई एक है तो उसके आगे हम लोग एन बैठा देंगे, ठीक है। और कॉन्सोनेंट रह गया जो कि रिमेनिंग, जैसे कि बी सी डी, इसके बाद जो भी कॉन्सोनेंट, इन सबको छोड़कर, ओके। तो टोटल फाइव वोवेल होते हैं और टोटल ट्वेंटी वन जो है कॉन्सोनेंट्स होते हैं। तो इंग्लिश लैंग्वेज में टोटल ट्वेंटी सिक्स जो है अल्फ़ाबेटिक लेटर्स होते हैं, उसको हम लोग टू पार्ट्स में डिवाइड करके कॉन्सोनेंट और वोवेल के रूप में ले आते हैं। अब एक बात नोट करने वाली है कि कुछ कुछ ऐसे वर्ड्स रहते हैं जैसे लगता है कि कॉन्सोनेंट है बट फिर भी उसमें वोवेल जैसा बिहेवियर किया जाता है या एन का यूज़ किया जाता है, वो क्या है? तो कोई भी शब्द वो साउंड जो है वो कॉन्सोनेंट है और वोवेल, कोई भी साउंड कॉन्सोनेंट है या वोवेल, ये पता लगाने के लिए हम लोग एक काम कर सकते हैं, सबका जो है हिंदी में प्रोनाउंस कर लेंगे, हिंदी में सबको उच्चारण कर लेंगे। कैसे? जैसे कि एक वर्ड है एम ए, ठीक है, तो अगर हम लोग एम देखने जाए तो इस हिसाब से तो कॉन्सोनेंट होगा, यानी कि यहाँ पे ए लगना चाहिए। लेकिन अगर हम इसको हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं एम, तो यहाँ पे ए आ रहा है। हिंदी में अ से लेकर अंग अह तक, ठीक है, ये क्या है, स्वर होता है, यानी कि ये सब जो है पूरा ये हिंदी का ववेल्स है। तो अगर हम लोग किसी भी वर्ड में इंग्लिश में हिंदी वाला जो है प्रोनाउंस कर लेते हैं तो उसको आराम से, जैसे कि यहाँ पे ए था तो ए जो है ये क्या होता है, स्वर में आता है, तो इसके पहले क्या लगना चाहिए, एन लगना चाहिए, एन एम ए, ठीक है। उसी तरह एक और वर्ड है मेंबर, इसके पहले क्या यूज होना चाहिए, तो मेंबर इसमें अगर हम लोग हिंदी में करने चाहे, करना चाहे इसका ट्रांसलेट मो, इसका मो आ रहा है, है ना, जो प्रोनाउंसिएशन वो मो आ रहा है, यानी कि यहाँ पे ए लगेगा। दोनों में एम है लेकिन इसमें उच्चार, अ, प्रोनाउंसिएशन हो रहा है एम इसलिए एन, लेकिन इसमें प्रोनाउंसिएशन हो रहा है म इसलिए ए, और म तो व्यंजन है ना, यानी कि कॉन्सोनेंट है हिंदी में। और जैसे कि कुछ एग्जाम्पल हम लोग दे दें, प्राय हम लोग ये सब चीज़ हम लोग को देखने के लिए मिलता है। एक्स रे प्लांट, ये रहा, यहाँ पे क्या लगेगा, ए लगेगा और एन लगेगा। नेक्स्ट है वन वे टिकट, इसके आगे में क्या यूज होगा, यूनिक मैन, इसके आगे में क्या लगेगा। तो पहले हम बता दें एक्स रे, यहाँ पे जो है हम लोग को क्या मिल रहा है, एक्स, एक्स ऐसा कुछ मिल रहा है, ओके, ये प्रोनाउंसिएशन हो रहा है। तो ए जो है वो तो ववेल अभी भी हम बता दिए हैं, ये हम लोग का ववेल रहा, तो इसलिए यहाँ पे एन का यूज होगा, एन एक्स रे, ओके। नेक्स्ट में क्या है, वन, वन, वह जो है वो क्या है, कॉन्सोनेंट है, हिंदी का व्यंजन, ठीक है, तो यहाँ पे ए लगेगा। यूनिक, यूनिक में कैसा प्रोनाउंसिएशन है, यू का प्रोनाउंसिएशन आ रहा है, तो यू लग रहा है तो यानी कि यहाँ पर ए लगेगा। Got it. नेक्स्ट है हम लोग का अम्ब्रेला, अम्ब्रेला, ओके, इसके पहले में क्या लगना चाहिए, सिंस यहाँ पे यू लिखा हुआ है और हम लोग जानते हैं यू मतलब कि ववेल होता है, लेकिन हम लोग इसका पहले प्रोनाउंसिएशन करेंगे, अ प्रोनाउंसिएशन हो रहा है, ठीक है, और हिंदी में तो अ मतलब कि ववेल हो गया, तो इसका मतलब यहाँ पे एन का यूज होगा। अब चलते हैं हम लोग एक ठो एग्जाम्पल की तरफ जो कि एग्जाम में आ चुका है। The sentence is I am not wealthy so I can not afford to buy a expensive car, no error. तो पूछ रहा है इनसे में से कौन सा पार्ट है जो हम लोग का गलत है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो इसमें जो एक्सपेंसिव वाला पार्ट है, ए एक्सपेंसिव कार, ये वाला जो है पार्ट गलत है, पार्ट डी जो हम लोग का बिल्कुल रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक्सपेंसिव वर्ड है, राइट, एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव, इसका प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, जो पहला साउंड है वो आता है ई, और ई तो स्वर है ना, हिंदी के हिसाब से ववेल है, तो इसका मतलब यहाँ पर जो है एन का यूज होना चाहिए था और ये लोग जो है ए का यूज करके रखे हैं। तो ऐसे ही सवाल एग्जाम में दिए जाते हैं। एक और एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल नंबर 2, Sentence है एग्जाम्पल 2 का, he had no illusion of being either a distinguished writer और अ एडिटर, नो एरर, ठीक है, ये है हम लोग का Sentence. इसमें पूछ रहा है कौन सा पार्ट जो है वो गलत है, तो हम लोग का पार्ट डी जो है वो रॉन्ग है। कैसे? एडिटर, एडिटर इसका क्या आ रहा है साउंड? ए आ रहा है, तो ए तो वोवेल है, तो इसका मतलब यहाँ के, इसके पहले क्या होगा? एन का यूज होगा। यहाँ पे क्या किया है? ए का यूज किया है, ठीक है। अब इसी के अंदर एक तो टॉपिक है यूजेस ऑफ द। ये भी एक आर्टिकल ही है ना, द जो है एक आर्टिकल ही है, लेकिन इसका यूज कहाँ कहाँ पे होता है, क्या क्या होता है, वो हम लोग आज इसमें सीखेंगे। तो सबसे पहला तो यूज जो है कोई भी सिंगुलर Countable Noun में, सिंगुलर Countable Noun, उसमें हम लोग क्या यूज करेंगे? द का इस्तेमाल करेंगे। प्लूरल Countable Noun में भी हम लोग द का यूज करेंगे, ठीक है, आराम से एकदम। या Uncountable Noun को भी, Noun के पहले भी हम लोग, अ, क्या बोलते हैं, द का यूज़ करेंगे। और ये सब हम लोग क्यों करते हैं? क्योंकि कोई भी Noun है जो कि इसमें, अ, सिंगुलर Countable में या, अ, प्लूरल में या Uncountable, उसको हम लोग डेफिनाइट बनाने के लिए, इन सभी को हम लोग डेफिनाइट बनाने के लिए, यानी कि डेफिनाइट मतलब क्या होता है, निश्चित, पार्टिकुलर, स्पेशल, ये बनाने के लिए हम लोग जो है द का इस्तेमाल या यूज़ कर लेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स है। पहला है you are the man who helped me. ये रहा, ये एक Sentence है। यहाँ पे जो मैन है वो हम लोग का क्या है, Noun तो है ये, ये तो समझ में आ रहा है, बट सिंगुलर Countable Noun है। ओके, सिंगुलर Countable, सिंगुलर कैसे, मैन जो है वो सिंगुलर है, Countable कैसे, इसको हम लोग काउंट कर सकते हैं, तो ये Noun है। तो इसके पहले हम लोग जो है द का यूज किए हैं, अभी भी बताया मैंने। और जब भी हम लोग इसको पहले द का यूज कर लिए तो ये जो है एक तो स्पेसिफिक बन गया है, ठीक है, डेफिनाइट बन गया है। दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं, these are the girls whom I have invited, ये हम लोग का है Sentence. अच्छा, पहला Sentence का हम मीनिंग बता दें, अगर हम लोग हिंदी में भी समझना जाए तो देखिएगा डेफिनाइट का ही, अ, मीनिंग समझ में आएगा। You are the man who help me, तुम ही वो आदमी हो जो कि जिसने मुझे हेल्प किया था। तो यहाँ पर तो स्पेसिफिक बता रहा है, है ना, पार्टिकुलर लोग, तुम ही वो व्यक्ति हो जिसने मेरा हेल्प किया था। नेक्स्ट है these are the girls whom I, uh, have invited, यही वो लड़कियाँ हैं जिसको मैंने इनवाइट या निमंत्रण किया है। तो यहाँ पे जो गर्ल्स है वो क्या है, Noun तो है, समझ में आ रहा है, क्योंकि Noun कोई भी व्यक्ति, कोई भी चीज़, कोई वस्तु को जो भी हम लोग इस दुनिया में देख रहे हैं वो सब हो गया Noun। लेकिन कौन सा है, ये है प्लूरल Countable Noun। ओके, क्योंकि एस लग गया है गर्ल्स, मतलब बहुत सारी लड़कियां हैं, तो इस गर्ल्स को हम लोग स्पेसिफिक बनाने के लिए एक ठो द का यूज़ किए हैं, राइट। ये वही लड़कियां हैं जिसको हमने इन्वाइटेड किया है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। The water of this well is polluted, ये हम लोग का हो गया Sentence, राइट। इसमें क्या है, वाटर के पहले द का यूज किया गया है, और वाटर है क्या, Noun तो है, ये समझ में आ रहा है, बट Uncountable है, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे हम लोग, स्पेसिफिक बनाने के लिए, यानी कि डेफिनाइट बनाने के लिए, एक निश्चित चीज़ बनाने के लिए द का यूज़ करें। The water of this well is polluted, यही वो, अ, कुआँ है, मतलब इस कुआँ का जो पानी है वो बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड है। कुआँ तो बहुत सारा है, उसमें पानी भी बहुत सारा रहता है बहुत जगह पे, लेकिन ये पॉल्यूटेड वाला वाटर है, इसलिए द का यूज़ हुआ है यहाँ पे। तो तीन तरह के एग्जाम्पल दे दिए हैं हम, वो क्या क्या है, singular countable noun, plural countable, uncountable, इस सबको जो है डेफिनाइट बनाने के लिए हम लोग द का यूज़ करते हैं, उसको डेफिनाइट बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए तीनों तरह के एग्जाम्पल है, तीनों के पहले जो है द का यूज़ हो गया। अब हम लोग चलते हैं रूल नंबर टू की ओर। Some important uses of the, some important uses of the. अभी तक तो हम लोग क्या सीखे थे, ये काफ़ी हद तक जो है, काफ़ी हद तक ये लोग हेल्पफुल होता है, ये तीनों रूल जो है। लेकिन अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ सीखेंगे जहाँ पे बहुत स्टूडेंट जो है गलती कर बैठते हैं। जैसे कि कोई भी रिवर का नेम है, कोई भी रिवर का नाम है, जैसे कि द गंगा, तो यहाँ पे रिवर्स नेम, इसके पहले हमेशा हम लोग द का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल के लिए हम दे दें the Brahmaputra, This is the name of a river and we always use the before the name of the river. और क्या है, द कावेरी, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। अब हम लोग चलते हैं टू, और कौन सा स्पेसिफिक और क्या है जिसमें हम लोग द का यूज करेंगे। समुद्र, जैसे कि name of the oceans, name of the oceans, जितने सारे समुद्र हैं उसके पहले हम लोग द का यूज करेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल देता है द रेड सी, ये हो गया द रेड सी। और क्या हो सकता है, द डेड सी, हम लोग जानते हैं ये सब जो समुद्र है इसके पहले हम लोग द का यूज करेंगे। और क्या है स्पेसिफिक तीन नंबर में क्या आ गया हम लोग का, महासागरों, यानी कि जितने सारे महासागर हैं इस दुनिया में उन सब के पहले भी हम लोग द का यूज करेंगे। जैसे कि द इंडियन ओशियन हो गया, द पैसिफिक ओशियन, राइट। ये कुछ पार्टिकुलर चीजें और भी है जो हम नेक्स्ट पेज में बता रहे हैं। चौथा में क्या है, कोई भी पर्वत श्रृंखला यानी कि माउंटेन्स, ठीक है, पर्वत श्रृंखलाओं के नाम के पहले भी हम लोग हमेशा क्या यूज करेंगे, द का यूज करेंगे। एग्जाम्पल दे देती हूँ मैं, द हिमालय, और एक है द अल्प्स, ये भी एक तो पर्वत ही है ना, तो इन सब के पहले पहले जो हम लोग द का यूज़ करेंगे क्योंकि ये सब इस पार्टिकुलर है ना, हिमालय तो एक ही तो है ना इस अर्थ में, इसीलिए। अब आगे बढ़ता है, भौतिक दिशाओं, सॉरी भौगोलिक दिशाओं, इसके नाम के पहले भी हम लोग क्या यूज़ करेंगे, द। एग्जाम्पल दे देती हूँ, एग्जाम्पल देना जरूरी रहता है, अदरवाइज समझ में नहीं आता कि हाँ क्या होना चाहिए। The east, the west, east west north south सबको पता है ना। ये सिक्स में चले आते हैं, भौतिक स्थानों या वातावरण, यानी कि एनवायरनमेंट जो भी बताता है उन सब के पहले हम लोग रखें, जैसे कि the top and the bottom, ये सब जो है क्या बताता है हम लोग को कि हाँ हम लोग को पोजीशन बताता है कि तुम टॉप पे हो, तुम बॉटम पे हो, इस टाइप का। और हो सकता है द सेंटर, ये सब हो गया। अब आते हैं हम लोग सेवन में, द्वीप जो जो आइलैंड्स होता है, ओके, इन सब के नाम के पहले भी हम लोग क्या यूज़ करेंगे, द का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल के लिए द अंडमान, द निकोबार, ऐसे करके यूज़ होता है, राइट। हो गया ये। अब तो ये रहा कुछ स्ट्रैटेजी कि किसके पहले हम लोग द का यूज़ करें, किसके पहले नहीं यूज़ करेंगे। बहुत जगह पे सुपरलेटिव जो डिग्री होता है उसमें भी हम लोग द का यूज़ करते हैं, कहीं पे नहीं भी यूज़ करते हैं। तो ये सारा जो कॉन्सेप्ट है ये वाला हम लोग नेक्स्ट वीडियो बताएंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को ये कंटेंट जो है अच्छा लगा हो तो आप लोग मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और डेली नए अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.